नमस्कार, मैं हूं यश, आप देख रहे हैं divyabharatnews. रुक करेंगे आज की खबर पर। महाराष्ट्र की राजनीति में बड़ी उठापटक हुई। पिछले साल शिवसेना टूटने के बाद अब एनसीपी में भी यही स्थिति बनी। लोकसभा चुनाव 2024 के बाद महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में क्या बने हैं समीकरण, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट के जरिए।
महाराष्ट्र में अजित पवार को अपने खेमे में लाकर बीजेपी ने एक तीर से कई निशाने साधे हैं। इससे उसके दो-दो बदले पूरे तो हुए ही, साथ ही देवेंद्र फडणवीस ने भी महाराष्ट्र की राजनीति में अपना दबदबा नए सिरे से साबित कर दिया। बीजेपी के ताजा कदम के पीछे कुछ बड़े कारण हैं। पार्टी का सबसे बड़ा लक्ष्य 2024 लोकसभा चुनाव में राज्य की 48 में से अधिकतम सीटें जीतना है। अब पवार जूनियर और एकनाथ शिंदे के साथ आने से बीजेपी को उन क्षेत्रों में भी मदद मिलेगी जहां परंपरागत रूप से वह ताकतवर नहीं रही है। दूसरा बड़ा कारण एकनाथ शिंदे पर लगाम कसना भी है। हाल ही में जिस तरह शिंदे की पार्टी की ओर से विज्ञापन देकर उन्हें लोकप्रियता में फडणवीस से आगे दिखाया गया था, इससे बीजेपी के कान खड़े हो गए थे। सरकार का एक साल पूरा हुआ, लेकिन दोनों दलों के बीच कई मुद्दों पर खटपट सामने आई है। अब अजित पवार के साथ आने से बीजेपी की शिंदे पर निर्भरता कम हो गई है। तीसरा बड़ा कारण कस्बा पेठ विधानसभा उपचुनाव में बीजेपी की हार रही। अपने गढ़ में बीजेपी 28 साल बाद हारी। इसके अलावा भी बीजेपी विधान परिषद की कुछ चुनाव हारी। बीजेपी की इस हार ने महाविकास आघाड़ी में नई जान फूंक दी। उसके बाद कर्नाटक में बीजेपी की हार ने एमवीए का उत्साह दोगुना कर दिया। ऐसे में बीजेपी को समझ में आ गया कि एमवीए मजबूत रहा तो महाराष्ट्र में मिशन 2024 को झटका लगेगा। Bureau report, Divya Bharat news.
तो खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए divyabharatnews. नमस्कार।